आज हम बात करने वाले हैं वरक्षिट संक्या 64 की जो की कक्षा दस्वीं के अगनित विश्य के लिए सिख्षा निदे सल्य राष्ट्रे राल दनिशेतर दिल्ली से 7 दिसंबर 2020 के लिए रिलीज की गई है सो आज कामरा विश्य है माध्यक माध्यक क्या होता देखिए माध्यक क्या होता है Middle Most Value होती है माध्यक किसी वितर्ण की चैंदरिये प्रिविरती का मान होता है यह być है आँक्डों का मदेत्म प्रम्रेक्शन को दशाती है मद्यत्म मतलब बीचो बीच जो आपकी वेल्यू होगी आंकडों को बीचो बीच वेल्यू होगी जब उनको आरोई करम में या अरोई करम में अरेंज करने पर हम देखेंगे कि जो मद्यत्म वेल्यू है वही मद्यत्म आंकडा है हमारा वही क्या कहलाता है माद्यक कहलाता है उसी प्रकास से इनको औरोई करम में या घरते करम में आप दरसाते हैं तो हमारे पास जो middle most value है जो की मद्यत्म प्रेक्शन आपका मद्यत्म आंकड़ा है वो क्या कहलाएगा हमारा माद्यक कहलाएगा तो देखिए 7,6,5,4,3,2,1 तो देखिए दोनों केस में अगर आप data को जो आपके पास आंकड़े हैं उनको औरोई करम में या औरोई करम में अरेंज करते हैं तो हमें कहाए जो इनका मद्यत्म वेल्यू है मद्यत्म प्रेक्शन है मद्यत्म आंकड़ा है वो क्या कहलाएगा हमारा माद्यक कहलाएगा दोनों केस में माद्यक क्या होगा सेम होगा सो देखे हमारे पास हमादे की याद करने के लिए दो methods हैं दो video हैंU जिसा कि आप देख सकते हैं कि जब हमारे पास data क्या e-worked-critten आंक्डबे हैं जो माई पास observations है ज़ो नंबर दिये गए हैं जो हमारे आंक्डबे दिये गए हैं बतला हमें तो से अगर अ कैसे गयात करेंगें देखते हैंगर हम आनकडें के अगर? है तो माधिक है जो मारा माध्यक है वो क्या होगा एन प्लस वन बटा दो वहां पद होगा माली जी हमारे पास आंकड़े के हैं साथ आंकड़े हैं तो साथ जमा एक बटा दो मतलब आठ बटा दो मतलब चारवा, जो चोथा पद उगा मादियक उगा, जब हम आंकड़ों को आरोई करम में वयुस्तित कर लेंगे, तब मारा चोथा पद क्या होगा मारा मादियक होगा उसी प्रिकास से जब N आपका एक समसंख्या है तब मादियक क्यासे ग्यात करेंगे तो हम क्या करेंगे N बटा 2 वा पद, जवा में N बटा 2 जमा 1 वा पद मतलब आपका क्या है, मान लेते हैं 10, मारे पास टोटल जो N का मान ने 10 है मारे पास 10 आंकडी दिये गए हैं, तो हम क्या करेंगे, 10 बटा 2 तो 5 हो गया और 5 उसके बाद क्या करना है N बटा 2 जमा एक मतलब 5 जमा एक 6 तो 5 जमा च्छटा पद जो है उन दोनों का average गयात कर लेजिए उनका mean गयात कर लेजिए उनका उस्त क्यात कर लेजिए जिसके आप देख सकते हैं यहाँ फर तो आपको क्या करना है N बटब 2 जमा में क्या करना है N बटब 2 प्लस 1 बटब सो देखिए mogen पांच जमा च्छे बटब 2 तो आपके पास अगर मान लेजिए 10 है तो हम क्या करेंगे 10 बटब 2 कितना हो गया पांच तो पहले कैसे पांच आ गया और फिर क्या करना है पांच जमा एक मतलब छे तो पांच और छटे पद का जो आपका उसत होगा वही हमारा माद्यक होगा और आप दूसरे सब्दों में कह सकते हैं जो आपकी मिटल मोस्ट है दो बीच के आंकड़े हैं आपके बीच में जो दो आंकड़े हैं उनका आपको एवरेज गयात करना है वही आपका क्या होगा माद्यक होगा अब देखते हैं माद्यक जब हमारे पास आंकड़े क्या हो वरगी कृत हो तो वरगी कृत आंकड़ों के लिए formula आपने लगाना है आपका वरग माप है जो की class height है जो वरग अंतराल है उसका जो आपके उंचाई है उनका अंतर है वह हमारे पास है H है आपके सामने दो दर्ण दिये गए हैं इनका solution भी दिया गया आप यहां से समझने के कोशिश करेंगी अब हमें प्रयास के लिए दो परशन दिये गया है इनको अल करने का प्रयास करते हैं तो दिखिए पहला परशन आपके सामने स्क्रीन पर है यह दी दिये गए वी तर्ण का माद्यक 32.5 है तो एग्यात पारंबारता एफ़ और एफटू ग्यात कीजिए तो हमें दिखिए माद्यक पहले से ही दिया गया है जो की 32.5 है और हमें वरगंत्राल दिया गया है जीरो से दस, दस से बीस, बीस से तीस, तीस से चालिस, चालिस से बचास, पचास से साथ, साथ से सतर और हमें टोटल भी दिया गया है टोटल किसका दिया गया है, वह बारम बारता का So F1, 5, 9, 12, F2, 3, 2 और इन सब का टोटल कितना हमारे पास है, 40 है So सबसे पहले इनको स्थम फॉर्म में लिख लिजिए So वरगंत्राल, देखे, पहले स्थम में हमारे पास क्या 3 स्थम बनें गए हमारे पास पहला स्थम आपका है वरागंत्राल का, दूसरा बारंबारता का, तीसरा संचाई बारंबारता का वरागंत्राल का है 0-10, 10-20, 20-30, 30-40, 40-50, 50-60, 60-70 और बारंबारता दीगी है F1, 5, 9, 12, F2, 3, 2 इसे सब का समिशन भी दिया गया हमें, कितना है, 40 है, जोड दिया गया, 40 है तो इनको भी जोड लीजी आप, इनको जोडने पर मिल जाएगा हमें F1, F2, F2, F31 बराबर कितना मिलेगा हमें, 40 मिल जाता है यहां से, सो संचाई बारंबारता हम कैसे ग्यात करते हैं तो संचाई बारता में देखिए, पहला जो आपका बारंबारता है, उसको एजटी राइट कर लीजी, जो कि F1 है तो F1 सिदी रेक लिखने हैं, जो आपके एजटी है, वैसे का वैसे, फिर हम क्या करेंगे, उससे नेक्स देखिए कितना F5 है, तो F1 प्लस 5 राइट कर लीजी हैं पर, फिर F1 प्लस 5 प्लस 9 कर लेंगे, तो यह अब F1 प्लस 14 हो जाएगा, डैकलिन को एड़ करते रही है, इस पर का जोडते रही है तो देखिए, आप नेक्स के हमारे पास क्या आएगा, अब आपने क्या किया F1 प्लस 14 यहां तक राइट कर ली है, then क्या करना, प्लस 12 राइट करना है, so F1 प्लस 14 प्लस 12 तो यह बन जाएगा, F1 प्लस 26 प्लस 26 प्लस F2 करेंगे तो यह F1 प्लस F2 प्लस 26 आजाएगा, then F1 आजाएगा, मतलब 31 आजाएगा, so F1 प्लस F2 प्लस 31 मिल जाएगा हमें, जो कि आपके लास्ट संचाई बारम बारता का कोलम है, उसमें, the last entry आपकी संचाई बारम बारता की, so देखिए हमारे पास क्या है, F1 प्लस F2 प्लस 31 किस के बराबर है, 40 के बराबर है, तो आपको ए वर्ण 12.5 जो की 30-40 के बीच में ये नमबर वो म시는 30-40 के बीच में वरखंग्राद में व्यों किया मिलेगा 22.5 जो दिया गए माद्यक है तुमरे पास मद्याक वर्ण किया बन जाएगा 32-40 वर्ण हमारा माद्यक वर्ग होगा तो माद्यक वर्ग की निचली सीमा हमारे पास क्या मिलेगी L में मिल जाता है 30 L में कितना मिल जाता है 30 मिल जाता है सो माद्यक वर्ग की फ्रिक्वेंसी जो बारंबारता क्या होगी 12 उससे पहले की संचरी बारंबारता में देखनी है जो की CF लेखेंगे, तो CF क्या होगा हमारा F1 प्लस 14, और H देखिए इनका वरग जो माप है कितना है, वरग अंतराल का जो माप है कितना है, 10 का है, so H ब्राबर 10 है, तो दिया गया माद्यक हमारे पास दिया गया माद्यक 32.5 है, माद्यक वरग हमारा 30 से 40 है, सो एकलेशन में मिल जाता है F1 प्लस F2 प्लस 31 ब्राबर 40, सो F1 प्लस F2 कितना हो जागा, 40 माद्यक वरग जो की 20 की ब्राबर होगा, एक कितना हमारे पास 10 है, और CF कितना हमारे पास F1 प्लस 14 है, और F2 कितना, F माद्यक वरग उसकी फ्रिक्वेंसी बारं बारता कितनी है, 12 है, सो मद्यक क्या हो जाएगा हमारे पास, L प्लस N by 2 माइनस CF अपॉन F इंटू H, अब मादिक दिया गए है में 32.5 रखतीजिए मानुस के हाँ पर L हमें 30 है N बटा 220 है F C F जो हमारे पास है F1 प्लस 14 है बटा में F कितना 12 है और हम H कितना हमारे पास 10 है तो देखिए 30 को आप 22.5 माइनस 30 हो जाएगा ब्राबर में कितना हमारे पास 20 माइनस ब्रेक्ट को उपन कर दीजी तो मिलेगा माइनस F1 माइनस 14 5 दोनी 10 6 दोनी 12 तो अपने कैंसल कर दिये यहां से तो मिलेगा 5 बटा 6 तो अब देखिए यहां से कितना हुआ 2.5 32.5 माइनस 30 करेंगे तो हमें मिलेगा 2.5 इस 5 बटा 6 को अपने क्या किया 2.5 में भीज दिया 2.5 में भीज़ने पर यह वितकर्म हो जाएगा तो 6 बटा 5 हो जाएगा देखिए उसके बाद हमें पास क्या है 2.5 में क्या मिलेगा 20 में से 14 गटाएंगे तो यह मिलेगा 6 6 माइनस F1 हो जाएगा इस को simplify कर लीजिए हमें मिलेगा 3 और दायंपक्स में होगा 6 माइनस F1 और यह को दायंपक्स में मिलेगा 6-3 जो कि 3 होगा तो F1 ब्राबर मिल जाता है ilme 3 अब sminkन 1 से देखिए sminkन 1 में हमारे पास क्या था F1 प्लस F2 ब्राबर 9 था तो F1 का मान रख दीजिए यहां पर 3, 3 जमा में F2 ब्राबर 9 तो F2 क्या हो जगर 9-3 ब्राबर 6 तो F2 मिल जाता है 6 आता है F1 ब्राबर 3 है और F2 कितना हमारे पास 6 है तो यह था आपको पहला परसन, आप देखते हैं परसन नुमर 2 दिएगे वीतन के अनुसार 30 विदार्थियों का माद्यक वजन ग्याद कीजिए तो देखीए हमें वजन दिया गया है बरगंतराल की फॉर में 40-45 किलोगराम वजन है, यह से कितने विदार्थिई, दो है 45-50 किलोगराम वजन वाले कितने विदार्थिई, 3 है 50-55, 8 है, 55-66, 65-65, 3 है, 70-75, 2 विदारती है वरगंतराल में देखिए, सबसे पहले आप राइट कर लीजिए उनका वरजन जो कि है वरगंतराल की फोर में वरजन आपका 40-45, 45-50, 55-65, 65-65, 65-65, 65-65 विदारती हुं संख्या 2, 3, 8, 6, 6, 3, 2 है तब हमें संचाई बारम बारता का स्थम्ब बनाना है, कोलम बनाना है तो पहला देखिए, जो बारम बारता वैसे के वैसे लिखेंगे अफिर क्या करेंगे, 2 दमा 3, तो मिलेगा 5 5 जमा में 8 करेंगे तो 13, 13 जमा 6 करेंगे तो 19, 19 जमा 6 करेंगे 25 तो जो लास्ट आपकी एंट्री है संचाइब बारता में वो किसके बराबर होने चीह एन के बराबर होने चीह और एन क्या होता समिशन ओफ एफ इन सभी संख्याओं का जोड़ जो आपकी सभी संख्याओं क्या होगा। वह और जो विधारति होंगे, 14 से लेकर 19 तर विधारति जो होंगे, वो होंगे हमारे पास 55 से 60 वरगंतराल में, तो हमारा की वर मान है, 15 हो कहा होंगे, 55 से 60 वरगंतराल में और यही मारा माध्यक वरग कहलाएगा, आपको जब भी माद्यक वर्ग पहचानने हम क्या करेंगे N by 2 याद करेंगे N by 2 याद करेंगे फिर आपको देखना है संचाई बारंबारता कॉल में कि वो value किस वरगंतराल में लाई करती है तो हमारा देखिए 13 के बाद 14 है 14 और उसके बाद 15 आएगा तो 14 से लेकर 19 ते कहां जाएंगे 55 से 60 वरगंतराल में जाएंगे तो यही हमारा माद्यक वर्ग है माद्यक वर्ग की निमंतम सीमा L जो है वो कितनी 55 है frequency जो बारंबारता है माद्यक वर्ग की कितनी 6 है और से पहले class की जो आपकी बारंबारता है संचाई बारंबारता को कितनी है 13 है संचाई बारंबारता में 13 मिल गई है बारंबारता 6 है और निमेंतम सिमा 55 है माद्यक वर्ग की सो देखते हैं हमारे पास N बड़ा ब्राबर है 30 N बड़ा 2 ब्राबर 30 बड़ा 2 बड़ा 15 है माद्यक वर्ग हमारे पास 55 से 60 है माद्यक वर्ग की निमंतम सिमा 55 है H जो कि इनका देखिए क्लास जो वर्ग माप हों कितना 5 है frequency मिली माद्यक वर्ग की में 6 और CF मिली हमें 13 सारे मान आप formula में रखती चीए सो माद्यक क्या होगा हमारा L जमा में N by 2 2-CF by F into H L हमारा 55 है N by 2 15 CF 13 बटा में 6 गुना में H जो कि 5 है सो 55 जमा में 15-13 करेंगे 2 2 बटा 6 जो कि 1 बटा 3 होगा सो 5 बटा 3 सो 55 जमा में 5 बटा 3 क्या होगा हमारा 1.67 सो 55 जमा में 1.67 को हम लिख सकते हैं एड करने पर 56.67 56.67 लगभग सो आते 30 विज़ार्थियों का माद्यक बटा जमा में 56.67 किलो गराम है और यह था परसन नम्बर आपका दो सो इस आल बाउट वरक्षीट नम्बर 64 सो इफ यह लर्न फाम इस वीडियो और प्लीस दो सब्सक्राइब माई चैनल and share this video as much as you can thanks for watching